हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं नाम अमन सिंह और आज मैं इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आप अपनी चौखट या Door Frame बना रहे हो, सॉरी Door Frame नहीं, यहाँ Window की बात कर रहा हूँ, खासकर Window अगर आप बना रहे हो तो Window में काफ़ी लोग, एक दो कमेंट मैंने पढ़े हैं जो उन्होंने पूछा कि जैसे ये आप ये पीछे स्टील और सरिया देख रहे हैं ना वाइट कलर की इस Window में, तो इस Window में जो सरिया होती है वो कौन सी सरिया यूज करनी चाहिए, एसएस की यूज करनी चाहिए। जैसे ये आप इमेज में देख रहे हो, यहाँ पे Window में क्या लगी है, एसएस यानी स्टील की सरिया लगी हुई है। अब यहाँ पे क्या देख रहे हो, यहाँ पे लोहे की सरिया लगी हुई है। तो लोहे की सरिया यूज करें कि स्टील की सरिया यूज करें, कौन सी सरिया बेटर रहेगी और कितने कितने इंच पे कितनी डिस्टेंस। जैसे दो सरिया ये आपको जो दिख रही है Window में, इन दो सरियों के बीच में कितने गैप होना चाहिए मिनिमम और मैक्सिमम। तो सबसे पहले आप देखो कि जो सरिया आप यूज करोगे, जो स्टील बार आप यूज करोगे डोर फ्रेम जो उसमें Window में, तो वो मेरी राय यही है कि आप लोहे की ही यूज करो। अब काफ़ी लोग कहेंगे लोहे में फिनिशिंग नहीं आती है। अब जैसे ये आप Window जो देख रहे हो पीछे, ये व्हाइट कलर की में जो व्हाइट कलर में आपको दिख रहा है, अभी खैर प्लास्टिक इस पर लगी हुई है क्योंकि इस पर डिको पेंट हुआ है व्हाइट। इसकी फिनिशिंग जितनी अच्छी है उतनी फिनिशिंग किसी चीज़ की अच्छी नहीं निकल सकती है। चाहे आप एसएस ले आओ, एसएस भी कुछ ना कुछ दिन बाद अगर अच्छा खासा एसएस होगा, 304 हो तो कोई दिक्कत नहीं, 202 होगा वो भी पीलापन पड़ जाएगा। लेकिन एसएस में दिक्कत क्या है, एसएस अच्छी तो है, महंगी भी खैर है, इससे भाई 3-4 गुना महंगा है, लेकिन एसएस के पाइप क्या है, हल्के होते हैं। अब काफ़ी लोग कहोगे भारी भी ले सकते हैं, तो भाई जिसका जितना बजट है वो कोई बात नहीं, आप उतना यूज करा सकते हो। सॉलिड पाइप भी यूज करा सकते हो एसएस का। लेकिन आपको मैक्सिमम जो एसएस के पाइप मिलेंगे वो हॉलो पाइप मिलेंगे। जैसे पेन है, इस पेन के अंदर ये हॉलो ही तो है अंदर, खाली ऊपर से तो खाली कवर है, अंदर हॉलो पूरा, तो इसी तरह के पाइप होंगे। लेकिन लोहे के जो पाइप आपको ये दिख रहे हैं, Rod दिख रही है, ये पूरा सॉलिड पाइप है, सॉलिड सॉरी पाइप नहीं, सॉलिड जो है Rod है ये। तो एसएस का पाइप आप क्या दो पाइप को जब दबाएंगे आपस में, अगर पकड़ के इस तरह से ये आपको दिख रहा है यहाँ पे दो पाइप को आप दबाते हैं हाथ से तो बहुत आसानी से जो है दब जाता है वो। लोहे के पाइप जो आपको Rod दिख रही है, इनको आप दबाएंगे जल्दी ये जो है मुड़ेंगे नहीं। तो ये चीज़ होती है। एक तो स्ट्रेंथ अच्छी है लोहे की, एसएस आपको महंगा भी पड़ेगा, फिर आपको हॉलो पाइप लेने हैं तो फ़ायदा नहीं खाली इसमें फिनिशिंग का। आप इस पर नॉर्मल डीको करा लो या फिर नॉर्मल इनेमल पेंट करा लो व्हाइट वाला, तब भी आपको सही लगता है देखने में दूर से, ठीक। अब आते हैं कि यहाँ पे आपको जो डिस्टेंस है, जो सरिये की डिस्टेंस है वो कितनी होनी चाहिए। यहाँ पे काफ़ी लोगों के ये क्वेश्चन आते हैं। देखो ये डिपेंड है आपके एरिया के हिसाब से। अब यहाँ प्रोफेशनली मैं बात नहीं करूँगा बिल्कुल भी, क्योंकि सब जगह का मैंने हिसाब अलग अलग देखा है।
काफ़ी लोगों के एरिया में, अब आपका एरिया ऐसी जगह है जहाँ कोई दिक्कत नहीं है बंदरों की खासकर, ठीक है, जहाँ पे बंदरों से कोई आपको दिक्कत नहीं है, वहाँ पे आप सेंटर टू सेंटर, मतलब सरिये का सेंटर और नीचे वाले सरिये का सेंटर, जो बीच दो सरियों के बीच की दूरी होगी, डिस्टेंस होगी, वो 4 इंच 4.25 इंच तक आप रख सकते हो। इससे ज़्यादा मत रखो क्योंकि ज़्यादा गैप होता है देखने में थोड़ा सा लगता है कि हाँ ज़्यादा गैप है यहाँ पे। तो 4, 4.25, फिर 3.75 ये आप रखो स्टैंडर्ड साइज जो है, अगर कोई दिक्कत नहीं है आपके एरिया में। अगर आपके एरिया में बंदर उंदर कुछ ज़्यादा है तो बंदर तो आप काफ़ी लोग कहेंगे बंदर तो कैसे घुस जाएगा 4 इंची में, लेकिन जो बंदर के छोटे वाले बच्चे होते हैं, मान लो इनके साथ कभी आपने कोई डोर, आपका जो कोई Window है छोड़ के आप भूल के चले गए, अब बच्चे जो नए नए बच्चे होते हैं वो बड़े छोटे छोटे होते हैं, तो अगर आपको 4 इंच की जगह मिल रही है तो वहाँ से आसानी से घुस सकते हैं अंदर। तो वहाँ पे आप अपनी जो सरिया होगी उसके डिस्टेंस 3, 3.25, 3.5 के आसपास करो। इस मतलब 3 मतलब 3.25 तक कर लो, 3.25 3.5 तक कर लो, सेंटर टू सेंटर, सरिये का सेंटर से दूसरे सरिये के सेंटर, ठीक है। तो ये इतना कर लोगे तब भी आपका सेफ रहेगा इस सब चीज़ों से, मतलब खासकर बंदरों से। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है, ठीक है। तो दोस्तों मेरे ख्याल से जो चौखट की जितनी वीडियो थी, मुझे जितना लगता था कि इतनी चीज़ें आपको बता सकता हूँ मैं, उतना मैंने बताने की कोशिश की है। और शायद काफ़ी सारी वीडियो हो चुकी हैं चौखट की, और कुछ लोगों ने कमेंट किए थे कि बहुत सारी चौखट की डिटेल मुझे मिल गई है, तो खैर अच्छी बात है, आपको मेरी तरफ से जो भी डिटेल मिल जाए अच्छा ही है मेरे लिए। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जो करिएगा, सब्सक्राइब जो करिएगा, शेयर जो करिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।